जय श्री राम बच्चों, हम जो आज शुरू करने वाले हैं ना, वो है हमारे हिंदी परिवेश पाठ्य पुस्तक में पाठ दो, रानी चींटी, उसका अभ्यास करने वाले हैं। उसमें सबसे पहले यहाँ दिए गए हैं नए शब्द, क्षमा, माफ, उपाय, तरीका, मित्र, दोस्त, मंद मंद, धीरे धीरे। उसके बाद है विश्राम, आराम, मदद, सहायता, कष्ट, तकलीफ, संदेश, सूचना। उसके बाद यहाँ मुहावरे, ये मुहावरे है, उसके अर्थ है लाल पीला होना, उसका मतलब है बहुत गुस्सा होना। शेर लाल पीला हो गया, ऐसा कहा है ना, तो शेर बहुत गुस्से में था, उसने रानी चींटी से गुस्सा किया। आओ देखा न ताओ, बिना सोचे समझे शेर ने आओ देखा न ताओ चींटी को डांटने लगा। इसके बाद अभ्यास में है श्रुत लेखन। श्रुत लेख उसका मतलब है डिक्टेशन वर्ड्स। कमंडी, लोमड़ी, घोषणा, बारिश, प्रणाम, उपाय, चींटियाँ, कनखजूरे, खरगोश और योजना। ये सब श्रुतलेख के शब्द है। उसके बाद है नीचे दिए प्रश्नों के उत्तर दीजिए, मगर ये हमें देना है मौखिक रूप से। किसे अपने बल पर घमंड था? शेर को। रानी चींटी का मित्र कौन था? कनखजूरा। जो रानी चींटी का मित्र था ना, उसने उसने रानी चींटी ने कहा था कि ये ऐसा ऐसा हमारी योजना है, ऐसे इसे मुताबिक हमें शेर से बदला लेना है। शेर ने किसे संदेश भेजा? शेर ने रानी चींटी को संदेश भेजा। इसके बाद जो प्रश्न है ना यहाँ दिए गए हैं वो है लिखित है। कैसे है? लिखित। शेर को गुस्सा क्यों आ गया? चींटियों को आने में थोड़ी सी देर हो गई थी, इसलिए शेर को गुस्सा आ गया। चींटियों ने देर से आने का क्या कारण बताया? रास्ते में बारिश का पानी भरा हुआ था, जिस कारण चींटियों को देर हो गई। उसने बोला ना कि महाराज रास्ते में बारिश का पानी भरा था तो हमें आने में देर हो गई। उसके बाद ये रानी चींटी ने शेर को क्या सबक सिखाया? रानी चींटी ने कनखजूरे के साथ मिलकर शेर को सबक सिखाया।
कनखजूरे ने शेर के कान में घुसकर काट लिया, जिससे शेर दर्द से तड़प उठा। उसके बाद जो नीचे दिया गया प्रश्न है ना, वो है सही उत्तर चुनकर सही चिन्ह लगाना है। उसमें है शेर कैसा था? तो शेर कैसा था? कमज़ोर था? नहीं नहीं, आलसी था? नहीं, वो तो बहुत घमंडी था। कैसा था शेर? घमंडी। उसके बाद है रानी चींटी किसके साथ पहुँच गई? रानी चींटी हाथी के साथ पहुँची थी या अपनी सेना के साथ पहुँची थी या लोमड़ी के साथ? रानी चींटी अपनी सेना के साथ पहुँच गई थी। शेर के कान में कौन घुस गया? कनखजूरा घुस गया, रानी चींटी घुस गई या मक्खी घुस गई? उसके कान में कनखजूरा घुस गया था। उसके बाद है प्रश्न तीन, सही उत्तर पर सही का चिन्ह लगाइए। हमें सही उत्तर है, उसके पर सही का चिन्ह लगाना है। रानी चींटी कनखजूरे के पास क्यों गई? वह उसके पास क्यों गई भाई रानी चींटी? क्योंकि वह अपने मित्र से मिलना चाहती थी या क्योंकि वह शेर को सबक सिखाना चाहती थी, शेर को समझाना चाहती थी, उसे सबक सिखाना चाहती थी। रानी ने सॉरी शेर ने रानी चींटी को संदेश क्यों भेजा? क्योंकि उसके कान में बहुत तेज दर्द था, क्योंकि वह रानी चींटी को सजा देना चाहता था। क्यों? उसके कान में बहुत तेज दर्द था, इसलिए वो रानी चींटी को बुलाना चाहता था और उसे संदेश भेजा। उसके बाद बच्चों यहाँ है जो क्वेश्चन नंबर फोर, सही शब्द चुनकर वाक्य पूरे कीजिए। हमें जो ये कोष्टक है ना, उसमें से सही शब्द चुनना है। शब्द यहाँ है संदेश, विश्राम, बारिश, छोटा और कीड़ा। तो यहाँ में देखिए ना, मार्ग में बारिश का पानी भरा हुआ था। ऊपर से बारिश सही आंसर है, वो हमें लिखना है। शेर भोजन करके विश्राम कर रहा था। क्या कर रहा था? विश्राम, आराम कर रहा था। आपके कान में कोई कीड़ा घुस गया है। शेर ने रानी चींटी को संदेश भेजा। कभी किसी को छोटा नहीं समझना चाहिए। यहाँ क्या समझाया है कि कभी किसी को छोटा नहीं समझना चाहिए। उसके बाद पीछे जाएंगे हम एक्सरसाइज में, तो यहाँ है जो संज्ञा शब्द है ना, उस पर हमें ऐसे सर्कल लगाना है, है ना। तो यहाँ फर्स्ट है संज्ञा किसे कहते हैं? किसी भी नाम, प्राणी, वस्तु, किसी का भी नाम होता है ना, उसे कहते हैं संज्ञा। तो यहाँ पहला दिया गया है क। उसमें एक घमंडी शेर रहता था। तो ये शेर है वो क्या है? संज्ञा है, प्राणी है ना, उसका नाम है शेर। दो है, सभी जानवर शेर को प्रणाम करने गए, शेर और जानवर। ग है, रानी चींटी अपनी सेना के साथ वहाँ पहुँच गई, चींटी और सेना। घ है, कनखजूरा चुपके से शेर के कान में घुस गया। उसके बाद है य, जंगल के सभी जानवर वहाँ आ गए। यहाँ कनखजूरा, शेर, यहाँ जंगल और जानवर, ये सभी संज्ञा है। उसके नीचे है प्रश्न नंबर दो, को, कौन था कैसा? तो यहाँ है रेखा खींचकर बताइए। तो एक बात, एक साइड शेर है, दूसरी साइड चींटी है। ये सभी वर्ड्स है ना, तो वो शेर के सामने होगा या चींटी के सामने, वो हमें देखना है। होशियार, तो शेर होशियार था या चींटी होशियार थी? तो चींटी है ना, रानी चींटी, वो होशियार थी, तो हम इस पर लगाएंगे होशियार। घमंडी, शेर बहुत घमंडी था, तो हम शेर पर लगाएंगे घमंडी। समझदार, रानी चींटी समझदार थी। गुस्से वाला, तो गुस्से वाला कौन था? शेर। बलशाली, ये शेर बहुत बलवान था, तो बलशाली। और छोटा, तो चींटी छोटी थी, तो उस पर हम करेंगे निशान, उसके साथ हम रेखा लगाएंगे। उसके बाद ये नीचे दिए गए हैं, पढ़िए, समझिए और एक शब्द स्वयं लिखिए। देखो यहाँ दो शब्द लिखे हैं, ये आधा है स वाला, ये आधा स्ट वाला है, ये न आधा है, यहाँ प्र है। तो ऐसे ही इसे जैसे यहाँ श से गुस्सा, रस्सी, तो हमने तीसरा वर्ड क्या लिखा है यहाँ? गुस्सा, रस्सी, लस्सी। तो स्ट, कष्ट, सृष्टि, नष्ट। यहाँ है न, नन्हा, कान्हा और तन्हा। ऐसे ही है प्र, प्रणाम, प्रसन्न, प्राप्त। अब यहाँ करेंगे हम ये जो एक्सरसाइज दी गई है ना, शब्द के रूप में एक या अनेक होने का पता चले, उसे वचन कहते हैं। जो शब्द से हमें पता चले कि ये एक वचन है या बहुवचन तो हमें ये लिखना है कि ये एक वचन है और बहुवचन तो उसमें क्या शब्द आएगा? तो यहाँ है चींटी। तो चींटी क्या हो गया? चींटियाँ। यहाँ चींटी तो हमें जो चींटी जब हम बोलते हैं तो चींटी टी की बड़ी मात्रा होती है। तो जब हम चींटियाँ लिखते हैं, एक वचन से बहुवचन हो जाता है तो वहाँ टी की मात्रा, जो ई की मात्रा है, वो यहाँ छोटी हो जाती है। इसी तरह दूसरा है रानी। जब हम रानी बोलते हैं तो हम ई का उच्चारण थोड़ा बड़ा करते हैं, लंबा करते हैं। जब उसका जब हम बहुवचन लिखते हैं तो हो जाता है रानिया। तो ये जो ई की मात्रा है रानी तो ये यहाँ छोटी हो जाएगी और यहाँ लग जाएगा रानिया। वैसे ही यहाँ है डाली, उसके बाद है डालिया। या ली ली के साथ ई की मात्रा बड़ी है, यहाँ छोटी हो जाएगी और यहाँ लग जाएगा। वैसे ही है तितली, तितलियाँ। अब हम करेंगे मूल्यपरक प्रश्न। इसमें क्या है कि फ़र्स्ट है, यदि कोई आपको बुरा कहे तो आप क्या करेंगे? देखो, अगर कोई हमें बुरा कहे तो हम उसके साथ लड़ झगड़ने जाएँगे? नहीं जाएँगे ना। हम सोच समझकर उसके साथ कैसा व्यवहार करना है, उसके लिए धीरे से शांति से सोचेंगे। घमंड और गर्व में क्या अंतर है? जब कोई अपने बल पर या झूठी वाली बात पर जब घमंड करता है, अभिमान करता है तो उसे घमंड कहते हैं। और गर्व, जब हम कुछ अच्छा काम करें, अच्छी अच्छी बात कुछ करें, उसके लिए जो हमें शाबाशी मिले वह है गर्व। सोच समझ की बात। इस कहानी के लिए कोई नया नाम सोचकर कक्षा में बताइए। देखो बच्चों, आपको कोई नया नाम इस कहानी के लिए ढूंढना है और बताना है। आपको इस कहानी में कौन सबसे अच्छा लगा और क्यों? कक्षा में चर्चा कीजिए। आपको सोचना है कि इस कहानी में से आपको शेर अच्छा लगा, रानी चींटी अच्छी लगी, कनखजूरा अच्छा लगा, हाथी बोलता था वो अच्छा लगा, आपको कौन अच्छा लगा और क्यों, वो आपको बताना है। यहाँ है कुछ करने की बात। पंचतंत्र की कहानियाँ इंटरनेट से ढूंढकर पढ़िए। आपको पंचतंत्र की कहानी, ये जो कहानी होती है ना, उसका मोरल बहुत अच्छा होता है और वो कहानी हमें पशु पक्षी उसकी जो कहानी है ना, उसके माध्यम से मोरल समझाते हैं। तो ऐसी कहानी हमें ढूंढ कर पढ़नी है।
उसके बाद हमें देखो पीछे ये चित्र दिया गया है और आपको क्या करना है, चित्र को देखकर पांच वाक्य लिखना है। आपको ये चित्र देखना है और बाद में आपको पांच sentence you have to write. आपको ये चित्र देखकर फाइव सेंटेंस आपको पांच सेंटेंस आपको लिखने हैं। तो ये फर्स्ट आप, आप क्या सोचेंगे उसमें? देखो ये बहुत बड़ा और घना सुंदर सुंदर जंगल है, उसमें बहुत सारे प्राणी रहते हैं। देखो मोर नाच रहा है, शेर भी है, भालू भी है, हिरन भी है, ये खरगोश उछल कूद कर रहे हैं। सभी प्राणी एक साथ मिलकर यहाँ मौज मस्ती कर रहे हैं। शाम को सब यहाँ इकट्ठे होते हैं। ये नदी का किनारा है। सब साथ मिलकर अपनी बात सब एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं, एक दूसरे को बताते हैं। ऐसे पांच सेंटेंस आपको यहाँ से लिखने हैं। आपके मन में जो भी विचार आए चित्र को देखकर वो आपको यहाँ लिखना है, ठीक है।